जहां उद्घाटन करने, फोटो खिंचवाने और ड्रोन उड़ाने पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, वहां पर छत ही गिर गई। लेकिन इस बेशर्म मोदी सरकार को शर्म ही कहां आती है। सोशल मीडिया पर लगातार शर्म करो मोदी और पनौती ट्रेंड कर रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ड्रोन उड़ाने से फुर्सत ही कहां है। अब ड्रोन ही उड़ा रहे होंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले ही कह दिया था कि जहां की मुझे जानकारी लेनी होती है वहां मैं खुद नहीं जाता हूं, बल्कि अपना ड्रोन भेज देता हूं। खबर भी मौजूद है, खबर देखिए इसमें लिखा भी है कि जब मुझे कहीं सरकारी कामों की क्वालिटी को देखना होता है तो मैं अचानक ड्रोन भेज देता हूं और किसी को पता भी नहीं चलता कि मैंने सारी जानकारी ले ली है। तो अब यहां पर सवाल ये खड़ा होता है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जानकारी में एयरपोर्ट की छत गिर गई है? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को यह जानकारी थी कि यहां पर भ्रष्टाचार हो रहा है? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को यह जानकारी थी कि यहां पर पैसे खाए जा रहे हैं? क्योंकि कितनी निकम्मी हो चुकी है ये मोदी सरकार, जब मैं आपको बताऊंगी तो आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। तो पत्रकार रवीश कुमार ने कैसे धोया है, कैसे बेइज्जत किया है, उस पर आएंगे, लेकिन उसके पहले तस्वीरें दिखाते हैं। तस्वीरें आप अपनी फुल स्क्रीन पर देखिए। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से मोदी जी का विकास छप्पर फाड़ दौड़ रहा है। देख सकते हैं उनतीस सत्ताईस जून को जबलपुर एयरपोर्ट, 28 जून को दिल्ली एयरपोर्ट, 29 जून को राजकोट एयरपोर्ट। तीन दिन तीन एयरपोर्ट, कितने बड़े बड़े हादसे हुए हैं, तस्वीरें अपने आप में साफ करती हुई नजर आ रही हैं। और आपको जानकर यह बिल्कुल हैरानी नहीं होगी कि इन तीनों जगह का उद्घाटन किसी और ने नहीं बल्कि महामानव ने किया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। आप देखिए इसमें लिखा भी है कि जबलपुर एयरपोर्ट की अगर बात की जाए तो इसका उद्घाटन हुआ था 10 मार्च 2024 को, यानी कि इसी साल हुआ है, अभी साल भर भी नहीं बीता है कि आप देख सकते हैं कि यहां पर हादसे हो रहे हैं। अगर दिल्ली एयरपोर्ट की टर्मिनल एक की बात की जाए तो इसका उद्घाटन 10 मार्च 2024 को हुआ था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहां पर फोटो सेशन करवाया था और अब इस दिल्ली टर्मिनल एक की छत ही गिर गई है। जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बैठते हैं, जहां पर गृह मंत्री अमित शाह बैठते हैं, वहां पर आप देख सकते हैं कि पब्लिक कितनी सुरक्षित है। और राजकोट एयरपोर्ट की बात की जाए तो इसका उद्घाटन भी अभी साल भर हुआ है। देखिए इसमें लिखा भी हुआ है कि 27 जुलाई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कर कमलों के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। तो जब उद्घाटन करना होता है, फोटो खिंचवानी होती है, तब तो प्रधानमंत्री आगे आगे हो जाते हैं, लेकिन अब आप देख सकते हैं जब हादसे हो रहे हैं तो ये लोग जवाब देने तक के लिए नहीं तैयार हैं। अगर दिल्ली की बात की जाए तो दिल्ली को लेकर कहा गया जो टर्मिनल एक बनाया गया है ये अत्याधुनिक है, इसमें करोड़ों रुपए लगा दिए गए हैं। खबर देखिए इसमें लिख मौजूद भी है, इसमें अमर उजाला की खबर में लिखा भी हुआ है कि आईजीआई एयरपोर्ट और अधिक आधुनिक हो गया है, सुविधाओं से लैस हो गया है। पीएम मोदी ने इसका उद्घाटन किया है। आपको बता दें, ये वही टर्मिनल एक है जिसका उद्घाटन हुए अभी एक साल का समय भी नहीं बीता है कि छत गिर गई है और ये छत एक कैब पर गिर गई है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कैब ड्राइवर की गाड़ी में ही मौत हो गई है। कैब ड्राइवर वहां पर सवारी का इंतजार कर रहा था, तभी भरभराकर छत गिर गई है। और जिस कैब ड्राइवर की मौत हुई है, आपको बता दें वो इकलौता अपने परिवार में कमाने वाला है। बेटियों की शादी के लिए पैसा जमा कर रहा था, अब उसकी मौत हो चुकी है। खबर भी मौजूद है, खबर देखिए एबीपी की, इसमें लिखा भी हुआ है कि दोनों बेटियों की शादी, अब कोई नहीं कमाने वाला। दुखों में लुप लिपटा दिल्ली एयरपोर्ट पर जान गंवाने वाले टैक्सी ड्राइवर का परिवार। तो जिनकी मौत हुई है उनका नाम रमेश कुमार बताया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि क्या हाल हो चुका है। दावे तो बड़े-बड़े किए गए, लेकिन सारे के सारे दावे जमीन पर फेल होते हुए नजर आ रहे हैं। अब इसी पर रवीश कुमार ने तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखा है कि जिन तीन लोगों की मौत हुई है उनके परिवार को दो-दो करोड़ और एक नौकरी मिलनी ही चाहिए। जो व्यक्ति सुबह काम पर गया था वो अब अपने घर जिंदा नहीं लौट पाएगा। आप सभी को इसकी मांग करनी चाहिए। तो मांग तो की जा रही है, लेकिन ये मोदी सरकार इतनी निकम्मी हो चुकी है कि मुआवजा देना तो दूर की बात है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से अभी तक संवेदनाएं तक व्यक्त नहीं की गई हैं। ये वो प्रधानमंत्री हैं जो कि फोटो खिंचवाने के लिए बोतल तक बटोरते हुए नजर आते हैं। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि दिल्ली का ये प्रगति मैदान का टनल है। जब इसका उद्घाटन करने के लिए पहुंचे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इतने ज्यादा संवेदनशील दिखाई दिए कि वहां पर बोतल उठा रहे थे, कूड़ा कचरा साफ कर रहे थे, अकेले टहलते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन अब आप देख सकते हैं कि पानी लबालब भरा हुआ है, गाड़ियां डूबी जा रही हैं, तब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जवाब तक नहीं दिया जा रहा। अरे ये सरकार क्या जवाब देगी जो कि राम नाम के ना, राम के नाम तक पर लूट करती है। खबर देखिए, इसमें लिखा भी है कि राम मंदिर के गर्भगृह में टपक रहा बरसात का पानी। तो राम मंदिर जिसके नाम पर लाखों करोड़ों का चंदा इकट्ठा किया गया, वहां पर भी आप देख सकते हैं कि पानी टपक रहा है। अब पानी टपक रहा है, पानी लीक हो रहा है या फिर कि मोदी सरकार लीक हो रही है, आप इन खबरों से अंदाजा लगा सकते हैं। क्योंकि मैं आपको बता दूं, यहां पर सिर्फ बात एयरपोर्ट की नहीं है, राम मंदिर की नहीं है, बिहार के पुलों की भी हो रही है। बिहार की अगर बात की जाए तो यहां पर पांच पुल ढह चुके हैं। आप देख सकते हैं कि 18 जून से लेकर 28 जून तक पांच पुल ढह चुके हैं और इसमें तो कईयों का उद्घाटन तक नहीं हुआ था। ये हाल हो चुका है मोदी सरकार का और मोदी सरकार के विकास का। और अब मोदी के मंत्री जीतन राम मांझी का कहना है कि यहां पर मुझे शक हो रहा है कि साजिश की जा रही है, इन पुलों को जानबूझकर किसी ने गिराया है, मुझे ठेकेदार पर शक हो रहा है।
सवाल मोदी सरकार से किया जा रहा है, लेकिन ये लोग ठेकेदार की बात कर रहे हैं। अब ठेकेदार पर कैसे ही सवाल खड़ा करोगे जब ठेकेदार भी गुजरात से लाया जाता है? जी हाँ, खबर मौजूद है, आप देखिए इन लोगों ने जहां एक तरफ ठेकेदार पर सवाल खड़ा किया, वहीं दूसरी तरफ अभिनव पांडे हैं, पत्रकार हैं, तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखते हैं कि यू, यूपी में यूपीपी पेपर गुजराती कंपनी कराती है, लीक हुआ तो मालिक अमेरिका फरार हो जाता है। यूपी में अयोध्या का सीवर गुजराती ठेकेदार बना रहे हैं, अब सीएम योगी ने नोटिस जारी कर दिया है। बनारस में सड़क से लेकर शौचालय तक गुजराती ठेकेदारों ने बनाया है। यूपी वालों को कुछ बनाना आता नहीं या बनाने नहीं दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि पेपर से लेकर शौचालय से लेकर सड़क तक गुजराती ठेकेदारों ने बनाई है। यहां पर सवाल सिर्फ गुजरात लॉबी पर नहीं बल्कि गुजराती ठेकेदारों पर भी खड़ा किया जा रहा है, लेकिन कोई जवाब देने वाला नहीं है। यहां पर सिर्फ नीट का पेपर नहीं लीक हो रहा है, आप देख सकते हैं कि ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा सिस्टम लीक हो रहा है, लेकिन जब इस पर कोई सवाल खड़ा करता है तो उसका माइक बंद कर दिया जाता है। आप अच्छे से जानते हैं कि राहुल गांधी ने कैसे नीट के पेपर के लीक पर डिस्कशन की मांग की और जैसे ही बोलना शुरू किया सदन में उनका माइक बंद कर दिया गया। तो आप देख सकते हैं ये सरकार डिस्कशन से, सवालों से और विरोध से कितना भागती है। ये हाल तो तब हो चुका है जब ये लोग तीसरी बार रिपीट कर रहे हैं। कितना छप्पर फाड़ विकास किया है, आप एक एक तस्वीर से अंदाजा लगा सकते हैं। अभी तो बस शुरुआत हुई है, मोदी सरकार की पोल खुलती हुई नजर आ रही है। लेकिन इस बार मोदी सरकार का वो हाल नहीं जो कि पिछले कार्यकालों में था। इस बार मोदी सरकार अल्पमत में है और इंडिया गठबंधन मजबूत है। चाहे जितना चुप कराया जाए, इंडिया गठबंधन चुप बैठने वाला नहीं है। तो फिलहाल इन सारी तस्वीरों पर, मोदी सरकार की बेशर्मी पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।